नमस्कार साथियों, मैं sawai singh एक बार पुनः anvira education YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, हम पढ़ रहे हैं भारतीय इतिहास और भारतीय इतिहास की कड़ी के अंदर अपना जो चैप्टर चल रहा है वो है आपके मुगल काल। और मुगल काल के अंदर अंतर्गत हमने जो इतिहास पढ़ा था जिसके अंदर ज़हीरुद्दीन बाबर हैं, हुमायूं का इतिहास, अकबर का इतिहास, जहांगीर और शाहजहां की संपूर्ण ऐतिहासिक जानकारी का हमने ब्यौरा लिया। साथ ही सूर्यवंश के बारे में भी हमने पढ़ा। हालांकि सूर्यवंश जो है ये मुगल काल से बिल्कुल पृथक बताया जाता है, लेकिन मुगल काल के टाइम पीरियड के अंदर ही सूर्यवंश के बारे में ऐतिहासिक जानकारी हमें पढ़ने को मिलती है, जिसकी ऑलरेडी हम डिटेल पढ़ चुके हैं। आज हम साथियों पढ़ने वाले हैं मुगल काल के प्रमुख शासकों की श्रेणी में औरंगजेब के बारे में। और औरंगजेब जो है यह मुगल काल का सबसे अंतिम प्रभावशाली शासक बताया जाता है और इसके शासनकाल के बाद में जो मुगल काल जो है ये अपनी पतन की ओर उन्मुख हो जाता है। पतनों का कारण भी पढ़ेंगे हम। और जितना औरंगजेब ने शासन किया है साथियों, उस टाइम पीरियड तक मुगल काल में अग्रिम जो बादशाह बनते हैं इनके उत्तराधिकारी के तौर पर उनके शासनकाल में सात से आठ बादशाह देखे जाते हैं, लेकिन उनकी जो राजनीतिक जो, जो उनकी प्रमुख जो शक्तियां हैं वो अपने तक ही सिमट कर रह जाती हैं। जो मुगल दरबार हैं वो ईरानी और तुर्रानी जो लोगों का षड्यंत्र का केंद्र बनकर रह जाता है। तो मुगल काल के अंतिम प्रभावशाली शासक बादशाह औरंगजेब के बारे में ऐतिहासिक जानकारी हम पढ़ने वाले हैं। इससे पहले मैं बता देता हूं कि इससे पहले हमने शाहजहां के बारे में पढ़ा था। शाहजहां की प्रमुख जो प्रमुख इंपॉर्टेंट तथ्य बताए जाते हैं, ऐतिहासिक तथ्य, उनके बारे में भी हमने बात की थी। शाहजहां की पत्नी अंजुमन बानो बेगम के बारे में भी पढ़ा, जिसे मुमताज़ महल के बारे में हमने बताया था। और शाहजहां के साथ सात संतानों के बारे में भी पढ़ा था, जिनमें से एक बताया जाता है आपके औरंगजेब। यह क्लास आप शुरू करने से पहले मैं आपको गुड लक कहना चाहता हूं। आगामी जो आपके एग्ज़ाम आ रहा है राजस्थान पुलिस कांस्टेबल, हर एक प्रतिभागी को मेरी तरफ से और anvira की संपूर्ण टीम की तरफ से बेस्ट ऑफ लक। और सात, छः, सात और आठ को जो एग्जाम होने वाले हैं, इनकी हमने अग्रिम बहुत ही बढ़िया तैयारी करवाई है anvira प्लेटफॉर्म के ऊपर। चाहे किसी भी सब्जेक्ट को लेकर देख लीजिए, चाहे मैथ्स हो, रीजनिंग हो, राजस्थान, राजस्थान जीके हो, इंडिया जीके हो, कंप्यूटर साइंस हो या जनरल साइंस से संबंधित हर एक वीडियो आपके सामने हम लेकर आए थे। तो शुरू करने जा रहे हैं औरंगजेब के बारे में। तो औरंगजेब हम पढ़ने जा रहे हैं साथियों। तो औरंगजेब जो हैं इनका शासनकाल जो हमें देखने को मिलता है यह सोलह ईस्वी से लगाकर 1707 ईस्वी तक इनका शासनकाल देखने को मिलता है। सोलह ईस्वी से 1707 ईस्वी तक इनका शासनकाल हमें देखने को मिलता है। और अगर बात करें साथियों औरंगजेब का वास्तविक नाम, तो औरंग, औरंगजेब जो है इनका वास्तविक नाम देखने को मिलता है मुइजुद्दीन। क्या नाम देखने को मिलता है? मुइजुद्दीन औरंगजेब का वास्तविक नाम देखने को मिलता है और इन्हें आलमगीर के नाम से भी जाना जाता है। आलमगीर के नाम से भी जाना जाता है, संसार का बादशाह कहा जाता है, आलमगीर का अर्थ बताया जाता है। बात करते हैं कि औरंगजेब जो हैं ये शासक बनने से पहले इसे शाहजहां के द्वारा कहाँ का गवर्नर नियुक्त किया गया था, तो औरंगजेब जो हैं यह इसे शाहजहां द्वारा, किसके द्वारा? शाहजहां जो औरंगजेब के पिता बताए जाते हैं, शाहजहां द्वारा दक्षिणी भारत का सूबेदार, दक्षिणी भारत का सूबेदार नियुक्त किया। औरंगजेब को दक्षिणी भारत का सूबेदार नियुक्त किया गया और शाहजहां के द्वारा जब दक्षिणी भारत का औरंगजेब को नियुक्त किया गया है तो औरंगजेब ने जो अपनी राजधानी बनाई है तो राजधानी का नाम बताया जाता है औरंगाबाद। क्या नाम बताया जाता है? औरंगाबाद। औरंगजेब के द्वारा अपनी दक्षिण की राजधानी के तौर पर इसे काबिज किया गया था औरंगाबाद। चूंकि औरंगजेब वह शासक बताया जाता है जिसका साम्राज्य विस्तार साथियों कंधार से लगाकर बंगाल तक और उत्तर में कश्मीर से लगाकर दक्षिण में कावेरी नदी के अंत तक देखा जाता। हालांकि औरंगजेब जो है अपने शासनकाल के तहत 25 वर्षों तक दक्षिण भारत को जीतने में बिजी रहा और यही मुगल, मुगलों का पत, मुगलों के पतनों में से एक जो तथ्य बताया जाता है औरंगजेब का दक्षिणी भारत की तरफ अडिग रहना, और इसे मुगलों का कब्रिस्तान भी कहा जाता है, चूंकि औरंगजेब का कब्रिस्तान भी आपके दौलताबाद में बताया जाता है, दक्षिण भारत के अंदर बताया जाता है। तो अब हम बात कर लेते हैं औरंगजेब की ऐतिहासिक जानकारी के बारे में। तो औरंगजेब का सर्वप्रथम हम पढ़ने वाले हैं जन्म। कई बार पूछा जाता है कि औरंगजेब का जन्म कहाँ हुआ था। वैसे चूंकि इनके माता-पिता का ऑब्वियसली हम नाम जानते हैं, तो औरंगजेब का जो जन्म है साथियों यह 3 नवंबर 1618 ईस्वी को दोहद, तीन नवंबर 1618 ईस्वी दोहद उज्जैन में। कहाँ जन्म हुआ था इनका? उज्जैन में इनका जन्म बताया जाता है। कहाँ बताया जाता है साथियों? उज्जैन में इनका जन्म बताया जाता है। उज्जैन जो है यहाँ महाकालेश्वर मंदिर, शिव का प्रमुख महाकालेश्वर मंदिर भी बहुत ही इंपॉर्टेंट बताया जाता है। अब जन्म बता दिया है, अगर बात करें साथियों इनके पिता की, तो औरंगजेब के पिता का नाम बताया जाता है शाहजहां, और इनकी माता का नाम अगर देखने को मिले तो मुमताज़ महल या फिर इन्हें अंजुमंद बानो बेगम के नाम से जाना जाता है। अंजुमंद बानो इनकी माँ का नाम बताया जाता है। बात करें अगर शाहजहां की, तो शाहजहां के पुत्रों के अंदर अगर बात पूछ ली जाए कि औरंगजेब कितने नंबर का पुत्र और कितने नंबर की संतान बताई जाती हैं शाहजहां की, तो तीसरा पुत्र, तीसरा पुत्र, तीसरा पुत्र व पांचवी संतान, तीसरा पुत्र व पांचवी संतान बताया जाता है औरंगजेब को। वास्तविक नाम मुइजुद्दीन हमने पहले बात कर लिया, और इन्हें आलमगीर के नाम से भी जाना जाता है। अब धार्मिक कट्टरता के इनकी जो चारित्रिक विशेषता बताई जाती है, इनके कारण औरंगजेब को जिंदा पीर भी कहा जाता है। चूँकि औरंगजेब वह बादशाह था जो मुसलमानों के अंदर पांच वक्त की जो नमाजें बताई जाती है, जैसे नमाज फज्र, जोहर, असर, मगरिब और ईसा, ये पांचों वक्त की जो नमाजें हैं वो एक समय में अदा कर लेता था, जिसके कारण भी इतिहासकार इसे जिंदा पीर बताया करते हैं। बात कर लेते हैं औरंगजेब के गुरु के बारे में। औरंगजेब जो हैं इनके गुरु का नाम हमें क्या देखने को मिलता है साथियों, तो औरंगजेब के गुरु का नाम मीर मोहम्मद, मीर मोहम्मद। औरंगजेब के गुरु का नाम मीर मोहम्मद हकीम बताया जाता है। क्या बताया जाता है? मीर मोहम्मद हकीम इनके गुरु का नाम बताया जाता है। चूंकि शासक बनने से पहले औरंगजेब को अपने पिता शाहजहां के द्वारा इसे दक्षिण भारत का सूबेदार नियुक्त किया गया, गवर्नर नियुक्त किया गया था, और यहीं पर रहते हुए औरंगजेब ने औरंगाबाद को अपनी राजधानी बनाया था। और जितने भी इसके जो निर्माण देखने को मिलते हैं, चाहे बीबी का मकबरा, जिसे इनकी बीबी के मृत्यु के उपलक्ष्य में इन्होंने जो मकबरा बनाया, जिसे बीबी का मकबरा बनाया, वो भी आपके औरंगाबाद के अंदर ही स्थापित बताया जाता है, जिसे ताजमहल की फुहड़ नकल के रूप में भी भारतीय इतिहासकारों के द्वारा इसे देखा जाता है। बात कर लेते हैं साथियों अब हम राज्याभिषेक की, कि औरंगजेब जो हैं यह इसका राज्य अभिषेक कितनी बार किया गया था, कितनी बार इनका राज्य अभिषेक हमें देखने को मिलता है भारतीय इतिहास के अंदर। तो औरंगजेब का राज्य अभिषेक दो बार हुआ था, दो बार, कितनी बार? दो बार हुआ था। और एग्जाम्पल के तौर पर पूछा जाए साथियों कि भारतीय इतिहास के अंदर अगर मुगल काल के अंदर वह कौन से सुल्तान हुए, शासक हुए हैं जिनका दो बार राज्य अभिषेक देखने को मिलता है, तो इनमें सर्वप्रथम नाम आता है आपके जलालुद्दीन अकबर का। और दूसरा जो नाम हमें देखने को मिलता है साथियों, वो मिलता है आपके औरंगजेब का। किसका? औरंगजेब का दो बार राज्य अभिषेक देखने को मिलता है। अब दो बार इनका राज्य अभिषेक हुआ, तो पहला राज्य अभिषेक कब हमें देखने को मिलता है साथियों? तो औरंगजेब का जो पहला राज्य अभिषेक देखने को मिलता है, यह हमें पहला राज्य अभिषेक जुलाई सोलह सौ अंठानवे ईस्वी, जुलाई सोलह सौ अंठानवे ईस्वी पहला अभिषेक, राज्य अभिषेक जुलाई सोलह सौ अट्ठानवे सॉरी अट्ठावन ईस्वी में इनका पहला राज्य अभिषेक। और दूसरा जो दूसरा विधिवत रूप से इनका दूसरा राज्य अभिषेक, दूसरा विधिवत रूप से इनका जो राज्य अभिषेक हमें देखने को मिलता है साथियों, तीन जून जो है सोलह सौ उनसाठ ईस्वी, तीन जून सॉरी तीन जून सोलह सौ उनसाठ ईस्वी इनका राज्य अभिषेक हुआ आगरा के अंदर। किसके अंदर इनका राज्य अभिषेक हुआ? आगरा के अंदर इनका राज्य अभिषेक बताया जाता है। और राज्य अभिषेक के अवसर पर, राज्य अभिषेक के अवसर पर जो मुख्य प्रमुख रूप से जो अतिथि, जो गेस्ट यहाँ पर बुलाए गए थे इस अवसर पर, वह बुलाए गए थे फारस के शाह। फारस का जो सुल्तान है, इनको मुख्य अतिथि के तौर पर इस राज्य अभिषेक के अवसर पर बुलाया गया था। और फारस का जो शाह यहाँ पर निमंत्रण के तौर पर इनको बुलाया गया। इस निमंत्रण या फिर इस राज्य अभिषेक की जो डिटेल है साथियों, यह हमें किस में देखने को मिलती है साथियों? तो डिटेल जो बताने वाला इतिहासकार बताया जाता है राज्य अभिषेक की, उसको मनुची के नाम से जाना जाता है। अब मनुची ने जो ग्रंथ लिखा है, जिस ग्रंथ के अंदर हमें औरंगजेब के राज्य अभिषेक के बारे में डिटेल पढ़ने को मिलती है, तो उस ग्रंथ का नाम देखने को मिलता है the story the Mughal, the story the Mughal, the story the Mughal वह ग्रंथ है जिसमें किसका वर्णन पढ़ने को मिलता है? राज्य अभिषेक के अवसर पर जो फंक्शन किया गया था, इस फंक्शन का पूरा का पूरा डिटेल हमें the story the Mughal के अंदर ये डिटेल हमें पढ़ने को मिलती। अब निमंत्रण दिया गया है फारस के शाह को, तो निमंत्रण के तौर पर जब यह इस फंक्शन के अंदर उपस्थित हुए तो औरंगजेब की तरफ से फारस के शाह सुल्तान को खुश करने के लिए जो प्रमुख रूप से कौन-कौन से गिफ्ट दिए गए, गिफ्ट के तहत औरंगजेब के द्वारा साठ घोड़े, कितने घोड़े इनको गिफ्ट के तौर पर दिए गए थे फारस के शाह को? साठ घोड़े इनको गिफ्ट के तौर पर दिए गए थे। साथ ही इनको सैंतीस कैरेट का गोल मोती, कितने कैरेट का? सैंतीस कैरेट का गोल मोती, सैंतीस कैरेट का गोल मोती और इन्हें गिफ्ट के तौर पर पान के पत्ते, क्योंकि पान के पत्ते खाने के शौकीन बताए जाते हैं फारस का शाह। इनके ये सारी सारी चीज़ें किन के द्वारा? औरंगजेब के द्वारा फारस के शाह को गिफ्ट के तौर पर दिया गया और अपने दूसरे राज्य अभिषेक को इतिहास के अंदर वर्णित करके इन्होंने रख दिया था। इतिहास लोगों के स्मृति के अंदर इन्होंने अपने दूसरे राज्य अभिषेक को सदा जिंदा रखा। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं औरंगजेब की पत्नी के बारे में। तो औरंगजेब की जो पत्नी बताई जाती है साथियों, इन्हें राबिया बेगम या दिलरास बेगम के नाम से जाना जाता है। इनका विवाह कब बताया जाता है इसके बारे में हम डिटेल पढ़ लेते हैं। बात कर लेते हैं औरंगजेब की पत्नी के बारे में। चूंकि औरंगजेब वह सुल्तान था जिसने केवल एक शादी की, एक निकाह किया था। इसके अलावा जो भी मुगलिया सल्तनत का, मुगलिया सल्तनत या मुगलिया, मुगल साम्राज्य जो हैं, इनमें जो शासक हैं इनकी एक से अधिक अनेकानेक शादियां भी देखने को मिलती। तो बात कर लेते औरंगजेब की पत्नी या फिर विवाह के बारे में कि औरंगजेब का जो विवाह है कहाँ हुआ था, किसके साथ हुआ था, ये सवाल भी पूछा जा सकता है। तो औरंगजेब का जो विवाह बताया जाता है साथियों, यह 18 मई सोलह सौ सैंतीस ईस्वी, 18 मई सोलह सौ सैंतीस ईस्वी, 18 मई सोलह सौ सैंतीस ईस्वी को औरंगजेब का जो विवाह है यह फारस की राजकुमारी, फारस की राजकुमारी, औरंगजेब का जो विवाह है यह फारस की राजकुमारी, राजकुमारी का नाम बताया जाता है दिलरास बेगम, दिलरास बेगम, दिलरास बेगम उर्फ इसे राबिया दुर्रानी के नाम से भी जाना जाता है, राबिया दुर्रानी के नाम से भी जाना जाता है। राबिया दुर्रानी या दिलरास बेगम के साथ में 18 मई सोलह ईस्वी को औरंगजेब का निकाह बताया जाता है। चूंकि दिलरास बेगम जो है इसे अत्यधिक प्रेम करता था औरंगजेब और एक ही इसने विवाह किया, अपनी पत्नी को बेपनाह प्यार करता था, मोहब्बत करता था। और जब दिलरास बेगम जो है इनका इंतकाल हुआ तो इनकी याद में औरंगाबाद स्थित। अगर पूछ ले साथियों कि दिलरास बेगम जो हैं इनका मकबरा कहाँ पर स्थित है, तो इनका मकबरा बताया जाता है औरंगाबाद। औरंगाबाद में मकबरा बताया जाता है दिलरास बेगम का। औरंगाबाद में दिलरास बेगम का जो मकबरा बताया जाता है इसे ताजमहल, द्वितीय ताजमहल या ताजमहल की फूहड़ नकल, ताजमहल की फूहड़ नकल कहा जाता है। ताजमहल की फूहड़ नकल किस मकबरे को कहा जाता है? तो साथियों दिलरास बेगम उर्फ राबिया दुर्रानी के मकबरे को ताजमहल की फूहड़ नकल के नाम से जाना जाता है। चूंकि संपूर्ण हिंदुस्तान का बादशाह था औरंगजेब, लेकिन औरंगजेब ने शाही कोष से एक रुपया भी अपने खर्च के लिए काम नहीं लिया। इसकी चारित्रिक विशेषता पढ़ेंगे हम तो इसमें इसके द्वारा जो टोपी बुनना है और कुरान की नकल करना है, नकल करके बाज़ार या हाट में जाकर चोरी छिपे बेचकर इससे जो हदिया प्राप्त होता था, हदिये के द्वारा ये अपना निजी खर्च चलाया करता था। अब हम बात कर लेते हैं औरंगजेब के पुत्रों के बारे में। चूंकि हमने विवाह के बारे में पढ़ लिया है, इनकी पत्नी के बारे में पढ़ लिया, पत्नी के मकबरे के बारे में पढ़ लिया, अब हम बात कर लेते हैं औरंगजेब के पुत्र या उत्तराधिकारी। औरंगजेब के पुत्र, औरंगजेब के पुत्र कितने बताए जाते हैं? तो औरंगजेब के तीन पुत्र बताए जाते हैं। पहले पुत्र का नाम मुअज्जम, क्या नाम बताया जाता है? मुअज्जम के नाम से इन्हें जाना जाता है। दूसरा जो इनका पुत्र देखने को मिलता है साथियों, इसे आजम के नाम से जाना जाता है। और औरंगजेब का तीसरा जो पुत्र हमें देखने को मिलता है इसे कामबख्श के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? कामबख्श के नाम से जाना जाता है। चूंकि औरंगजेब की 1707 ईस्वी में मृत्यु के पश्चात, औरंगजेब की 1707 ईस्वी में मृत्यु के पश्चात इन पुत्रों के अंदर भी उत्तराधिकारी को लेकर, उत्तराधिकारी या राजगद्दी को लेकर इनमें आपाधापी या फिर युद्ध होना शुरू हो जाता है, जिनमें औरंगजेब के बाद में जो बादशाह बनता है इसे मुअज्जम के नाम से जाना जाता है, जो आपके 1707 ईस्वी में बादशाह बनता है। 1707 ईस्वी में बादशाह बनता है औरंगजेब के बाद में। लेकिन मुअज्जम जो है इसे बहादुर शाह प्रथम के नाम से भी जाना जाता है। बहादुर शाह प्रथम के नाम से भी जाना जाता है। चूंकि औरंगजेब के उत्तराधिकारी युद्ध में मुअज्जम और आजम के मध्य जो युद्ध होता है, संघर्ष होता है साथियों, इस संघर्ष के अंदर आजम का साथ देता है आमेर का शासक जय सिंह। आमेर का शासक जय सिंह जो है आजम का साथ देता है, लेकिन मुअज्जम इस युद्ध, उत्तराधिकारी युद्ध के अंदर जीत जाता है और जीत जाने के बाद में सर्वप्रथम आमेर के ऊपर ही इसकी टेढ़ी नजर पड़ती है और आमेर को अपने अंतर्गत करने के बाद में आमेर का नाम बदलकर, किसका? आमेर का नाम बदलकर, आमेर का नाम बदलकर मोमिनाबाद नाम रखा। बहादुर शाह प्रथम ने शासक बनने के बाद में आमेर का नाम बदलकर क्या रखा साथियों? मोमिनाबाद रखा है। तो तीनों पुत्रों के बारे में हमने डिटेल पढ़ ली है साथियों। अब हम बात कर लेते हैं औरंगजेब के प्रमुख तथ्यों के बारे में और बात कर लेते हैं औरंगजेब और इसके भाइयों के मध्य जो उत्तराधिकारी संघर्ष हमें देखने को मिलता है। औरंगजेब की राजगद्दी के बारे में पढ़ लिया था, लेकिन औरंगजेब और उसके उत्तराधिकारी भाइयों के बीच में जो संघर्ष हुआ था इसके अंदर दारा शिकोह और औरंगजेब के मध्य दोहराई और धर्मत का प्रमुख रूप से युद्ध हमें देखने को मिलता है। और इसके अंदर जो औरंगजेब के ऑपोजिट विपरीत जो शासक इसके सामने राजगद्दी को लेकर आपाधापी ये जो चल रही थी, जिसके अंदर दारा शिकोह का नाम सबसे पहले बताया जाता है, तो दारा शिकोह का जो साथ देने वाले मारवाड़ का शासक बताया जाता है जसवंत सिंह। अब जसवंत सिंह दारा शिकोह के द्वारा साथ दिया जाता है, लेकिन औरंगजेब राजगद्दी को हासिल कर लेता है और औरंगजेब के द्वारा जसवंत सिंह को क्रोध का भाजक बनना पड़ता है औरंगजेब का। और औरंगजेब के द्वारा जसवंत सिंह को बहुत ही दूर दूर सैन्य अभियानों के अंदर भेजना शुरू कर दिया जाता है। और औरंगजेब के द्वारा जब जमरूद के किले को फतेह करने के लिए जसवंत सिंह को भेजा जाता है, वहीं पर जसवंत सिंह काम आ जाता है, शहीद हो जाता है। जब जसवंत सिंह मारा जाता है तब औरंगजेब के द्वारा जसवंत सिंह के लिए जो वर्ड्स निकलते हैं वो हैं आपके आज कुफ्र ए दरवाजा शिकस्त, अर्थात आज धर्म विरोधी दरवाजा जो है हमेशा के लिए टूट जाता है। जब औरंगजेब सॉरी जसवंत सिंह की मृत्यु हो जाती है अफगानिस्तान जमरूद के अंदर, तो औरंगजेब के द्वारा शाही घोषणा की जाती है कि जसवंत सिंह के संपूर्ण परिवार को, राज परिवार को दिल्ली लाया जाए और इसे षड्यंत्र के तहत मारा जा, जाना इसकी एक नियति बताई जाती है। लेकिन वीर दुर्गादास राठौड़ के कर कमलों के कारण जसवंत सिंह के पुत्र अजीत सिंह को बचा लिया जाता है और जो मारवाड़ का डगमगाता हुआ सिंहासन है इसे मजबूती प्रदान करने वाला जो प्रमुख वीर पुरुष बताया जाता है उसे वीर दुर्गादास राठौड़ के नाम से जाना जाता है। अब हम साथियों बात कर लेते हैं औरंगजेब जो हैं इनके महत्वपूर्ण कार्य। औरंगजेब के जो महत्वपूर्ण कार्य हमें देखने को मिलते हैं उनके बारे में हम बात कर लेते हैं। महत्वपूर्ण कार्य या फिर उनकी विशेषताओं के बारे में अगर हम बात करें साथियों, विशेषताएं औरंगजेब की, तो औरंगजेब के महत्वपूर्ण कार्य विशेषताएं अगर पढ़ें तो इनमें सर्वप्रथम इनकी विशेषता जो आती है, औरंगजेब कट्टर सुन्नी मुसलमान था। औरंगजेब कट्टर सुन्नी मुसलमान था। औरंगजेब कट्टर सुन्नी मुसलमान था और हिंदुओं के प्रति हमेशा ही इनका नेगेटिव रवैया रहा है और ये सुन्नी मुसलमान अनुयायी बताया जाता, सुन्नी शाखा का मुसलमान अनुयायी बताया जाता है औरंगजेब। अब औरंगजेब कट्टर सुन्नी मुसलमान था, इसके कारण सन सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में, सन सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में औरंगजेब ने शाही सेना को हिंदुओं के, शाही सेना को हिंदुओं के मंदिर तोड़ने का आदेश दिया। शाही सेना को हिंदुओं के मंदिर तोड़ने का आदेश दिया। अगर साथियों बात करें भारतीय हिंदुओं के मंदिरों की, तो इनमें दो से तीन कट्टर सुल्तानों का नाम हमें देखने को मिलता है। जैसे सर्वप्रथम नाम आता है आपके सल्तनत काल की बात करें तो इसमें मोहम्मद सॉरी सिकंदर लोदी का नाम हमें देखने को मिलता है, मोहम्मद गजनवी का नाम देखने को मिलता है। साथ ही अगर मुगल काल की बात करें तो औरंगजेब का नाम देखने को मिलता है, जिसके शासनकाल के अंदर हिंदू देवी देवताओं की बहुत सारी प्रतिमाओं को भग्न अवशेष में तब्दील करके रख दिया था। तो पहली इनकी विशेषताएं हमने पढ़ ली हैं, लेकिन जो यह बताया जाता है कि औरंगजेब कट्टर सुन्नी मुसलमान था और इसी को देखते हुए ये संपूर्ण भारत को दारुल इस्लाम, दारुल इस्लाम, दारुल इस्लाम बनाने का प्रयत्न किया। क्या किया है? दारुल इस्लाम बनाने का क्या किया है साथियों? प्रयत्न किया है। अर्थात हिंदुस्तान को संपूर्ण मुस्लिम देश बनाने का असफल प्रयास किसने किया था? औरंगजेब के द्वारा ये कार्य किया गया था। आगे बढ़ते हैं, औरंगजेब के प्रमुख जो कार्य देखने को मिलता है साथियों इनके शासनकाल के अंदर, तो दूसरा जो कार्य हमें देखने को मिलता है वो ये बताया जाता है कि औरंगजेब ने शाही दरबार, औरंगजेब ने शाही दरबार में संगीत, नृत्य, औरंगजेब ने शाही दरबार में संगीत, नृत्य, चित्रकला, साथ ही तुलादान, तिलक प्रथा, वेश्याओं पर पाबंदी, वेश्याओं पर पाबंदी। वापस पढ़ लेते हैं। औरंगजेब ने अपने सॉरी औरंगजेब ने शाही दरबार में संगीत के ऊपर संपूर्ण प्रतिबंध लगा दिया, नृत्य के ऊपर शाही दरबार में नृत्य करना पर संपूर्ण रूप से प्रतिबंध कर दिया। चित्रकला, जितने भी चित्रकारी या फिर कलाकार तो जो थे इसे शाही दरबार से अर्थात दिल्ली से बाहर निकाल दिया। इसके कारण भारत के अंदर अनेक अनेक क्षेत्रों के अंदर ये चित्रकार पहुंचे हैं और चित्रकला का विकास हमें देखने को मिलता है। जब राजस्थान की चित्रकला पढ़ी जाती है तो राजस्थान के अंदर जितने भी स्कूल्स बताए जाते हैं चित्रकला के, जैसे जयपुर कला है, मारवाड़ कला है, कोटा शैली वगैरह वगैरह, प्रमुख रूप से जो शैलियाँ पढ़ने को मिलती हैं ये औरंगजेब के शासनकाल के बाद में ही इनका विकास हमें देखने को मिलता। तो औरंगजेब ने शाही दरबार में संगीत है, नृत्य है, चित्रकला है, तुलादान, बादशाह को रुपए पैसों आदि से सोने चांदी के सिक्कों से तोलना, तुलादान, तिलक प्रथा, ये हैसियत बढ़ाने के लिए, और साथ ही वेश्याओं के ऊपर संपूर्ण रूप से किसने पाबंदी लगा दी थी? औरंगजेब ने संपूर्ण रूप से पाबंद कर दिया था। साथ ही औरंगजेब के द्वारा त्योहार नवरोज, त्योहार नवरोज जो एक फारसी त्योहार बताया जाता है, नवरोज, होली व दीपावली। औरंगजेब के द्वारा त्योहार नवरोज, होली, दीपावली पूर्णतः पाबंद, पूर्णतया पाबंद कर दिया गया। क्या कर दिया गया? पूर्णतः इसे पाबंद करके रख दिया गया था। किसके द्वारा? औरंगजेब के शासनकाल के अंदर। बहुत सारे कट्टर फैसले लिए थे, बहुत सारे लोगों को त्रास्त करके रख दिया था औरंगजेब के द्वारा। इसी के कारण बहुत सारा विद्रोह का सामना करना पड़ा, चाहे सिखों का विद्रोह हो साथियों, चाहे सतनामियों का विद्रोह हो, चाहे राजपूतों का विद्रोह हो, चाहे मराठों का विद्रोह हो, चाहे मुंडियाओं का विद्रोह हो, ये बहुत सारे विद्रोह औरंगजेब को झेलने पड़े थे। आगे बात करें साथियों कि अगर औरंगजेब के बारे में अगर और हम बात करें इनकी चारित्रिक विशेषता, चारित्रिक विशेषता औरंगजेब के बारे में अगर चारित्रिक विशेषताओं की बात करें तो औरंगजेब के बारे में मैंने पहले बताया है कि टोपी बुनना, टोपी बुनना व कुरान की नकल तैयार करना, टोपी बुनना व कुरान की नकल तैयार करना जैसे कार्य किया करता था अपने फ्री टाइम के अंदर औरंगजेब। और इन दोनों को बाज बाजार या हाट के अंदर, हाट या बाजार जो साप्ताहिक या पखवाड़े के तौर पर विभिन्न नगरों के अंदर लगते थे, चोरी छिपे जाकर हाट के अंदर इन वस्तुओं को बेचा जाता था। अब इन वस्तुओं को बेचे जाने के उपलक्ष्य में जो हदिया मिलता था, अब हदिया क्या होता मैं अभी बता देता हूँ। हदिया जो मिलता था उस हदिये से ही ये अपने निजी जीवन का जितना भी खर्च है उसका वहन किया करता था। तो अगर साथियों अगर पूछ लिया जाए हदिया किसे कहा जाता है, तो किसी धार्मिक वस्तु को बेचकर जो धन हासिल किया जाता है, रुपए पैसे अर्जित जो किए जाते हैं, उसे हदिया के नाम से जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं, विभिन्न सारे इनकी जो चारित्रिक विशेषताएं हमने देखी प्रमुख रूप से तीन। आगे बढ़ते हैं, इनके महत्वपूर्ण कार्य और कौन-कौन से हमें देखने को मिलते हैं साथियों। तो चौथा जो प्रमुख रूप से औरंगजेब का जो कार्य हमें देखने को मिलता है वो जजिया कर की बहाली बताया जाता है। जजिया कर जिसे सम्राट अकबर के द्वारा निरस्त कर दिया गया था, इसे खत्म कर दिया था। तो चौथी प्रमुख रूप से जो विशेषताएं हमें देखने को मिलती हैं वो यह बताई जाती है औरंगजेब ने अपने शासनकाल के अंदर सोलह सौ उनासी ईस्वी में औरंगजेब ने औरंगजेब ने सोलह सौ उनासी ईस्वी में जजिया कर, कौन सा कर? जजिया कर पुनः शुरू कर दिया। क्या कर दिया? जजिया कर की बहाली पुनः इन्होंने शुरू कर दिया था। अब अगर जजिया कर के बारे में पूछ लिया जाए साथियों तो यह गैर मुस्लिम कर बताया जाता है। गैर मुस्लिम कर जो किससे लिया जाता था, स्पेशली हिंदुओं से बड़े पैमाने पर यह कर लिया जाता था। और मुगल काल के अंदर ये जो कर बताया जाता है ये एक बट्टा तीसरा भाग बताया जाता है, जो धार्मिक कर की श्रेणी के अंदर भी आता है। एक समय सम्राट अकबर के द्वारा इस कर को पूर्णतः खत्म कर दिया था, लेकिन औरंगजेब ने इसको सोलह सौ उनासी ईस्वी के अंदर वापस इसे बहाली कर दिया गया था। और जब जजिया कर वापस शुरू किया है तो मेवाड़ राज सिंहासन या फिर मेवाड़ रियासत ने विरोध किया। क्या किया है? मेवाड़ रियासत ने इसका विरोध किया। और मेवाड़ रियासत से विरोध करने वाला जो प्रमुख शासक बताया जाता है उसे राज सिंह के नाम से जाना जाता है, जिसने जजिया कर का पुनः क्या किया है, विरोध किया। तो चार इनके प्रमुख चारित्रिक विशेषताएं बता दी हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं, पांचवी जो विशेषता बताई जाती है औरंगजेब की, तो औरंगजेब जो है इसने मुगल शासन का आधार, मुगल शासन, मुगल शासन का आधार कुरान को बनाया। किसको बनाया? कुरान को मुगल शासन का आधार बनाया। साथ ही इस्लाम धर्म को, किसको? इस्लाम धर्म, साथ ही इस्लाम धर्म को राजधर्म घोषित कर दिया। राजधर्म घोषित, साथ ही इस्लाम धर्म को राजधर्म घोषित करके रख दिया है। किसके द्वारा? औरंगजेब के द्वारा। और मुगल शासन जो है किसके ऊपर इन्होंने हैंडल करना शुरू कर दिया? कुरान के जितने भी रूल्स रेगुलेशन बताए गए हैं इनके आधार पर ये शासन चलाना या संच-, संचालित करना इन्होंने क्या कर दिया था, शुरू कर दिया था। तो इनकी प्रमुख रूप से डिटेल हमने पढ़ ली। छठी जो प्रमुख रूप से इनकी जो ऐतिहासिक जानकारी बताई जाती है कि ये कट्टर सुन्नी मुसलमान बताया जाता है, तो इस्लाम धर्म प्रचार के लिए, इस्लाम के प्रचार व प्रसार हेतु, इस्लाम के प्रचार और प्रसार हेतु सिखों के, सॉरी, इस्लाम धर्म के प्रचार प्रसार हेतु सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर को इस्लाम ग्रहण न करने के कारण, इस्लाम ग्रहण न करने के कारण सिखों के नवे गुरु तेग बहादुर की 1675 ईस्वी में हत्या करवा दी थी। और जहां पर हत्या करवाई गई है साथियों, वहां पर जो सिखों का प्रमुख रूप से जो गुरुद्वारा देखने को मिलता है, शीशगंज गुरुद्वारा स्थल बताया जाता है। यहीं पर सिखों के नवे गुरु तेग बहादुर की हत्या करवा दी गई थी औरंगजेब के द्वारा। साथ ही तेग बहादुर के पुत्रों को भी निर्ममता से यहाँ पर कत्ल करके रख दिया था। पाँच दिन तक इनको यातना देता रहा है औरंगजेब और उसके बाद में शीशगंज स्थान जहाँ पर गुरुद्वारा बना है वहीं पर इनकी हत्या, इनका सर कलम करवा दिया था। तो औरंगजेब के बारे में छह प्रमुख रूप से हमने चारित्रिक विशेषताएं देख ली है साथियों। आगे बढ़ते हैं, औरंगजेब की जो प्रमुख रूप से जो हमें डिटेल पढ़ने को मिलती है इसके अंदर औरंगजेब के शासनकाल के अंदर प्रमुख रूप से कौन से साहित्यों का सर्जन किया गया था, कौन कौन से ग्रंथ लिखे गए थे। औरंगजेब के शासनकाल के अंदर प्रमुख रूप से जो इतिहासकार, मुगल दरबार का जो इतिहासकार बनाया गया था उसका भी नाम आपसे पूछा जा सकता है। तो बात कर लेते हैं औरंगजेब के कालीन या समकालीन जो प्रमुख रूप से साहित्य लिखे गए हैं उनके बारे में हम बात कर लेते हैं। बात मुगलों और सिखों के संबंध की बात करें साथियों तो तेग बहादुर की मृत्यु के बाद में दसवें जो सिखों के गुरु बताए जाते हैं उन्हें गुरु गोविंद सिंह जी के नाम से जाना जाता है। गुरु गोविंद सिंह जी ने अपने बाद में गुरु पद को हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया। गुरु ग्रंथ साहिब खालसा सॉरी आदि ग्रंथ जो है उसे ही गुरु की पदवी दी गई थी। लेकिन एक बार सवाल पूछा गया था कंपटीशन के, के, के माध्यम से कि औरंगज़ेब और गुरु गोविंद सिंह जी के मध्य जो पत्राचार हुआ था उन पत्रों के संकलन को क्या कहा जाता है? तो उस पत्रों के संकलन को कहा जाता है आपके जफरनामा। किसके नाम से? जफरनामा के नाम से जाना जाता है। चूंकि गुरु गोविंद सिंह जी से पहले ही औरंगजेब की 1707 ईस्वी के अंदर मृत्यु हो गई थी, चूंकि 1708 ईस्वी में गुरु गोविंद सिंह जी की भी मृत्यु बताई जाती। आगे बढ़ते हैं साथियों, प्रमुख रूप से इनकी चारित्रिक विशेषता और प्रमुख रूप से कार्य जो है हमने पढ़ लिए। अब हम बात कर लेते हैं कि औरंगजेब जो है इनका साम्राज्य विस्तार कहाँ से कहाँ तक हमें देखने को मिलता है, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। और इनका प्रमुख रूप से जो फैसला जो मुगल काल के लिए क्षति का कारण बना या फिर मुगल काल के पतन का कारण बना था वो भी हम इसके अंतर्गत देख लेंगे। तो साम्राज्य विस्तार की हम बात कर लेते हैं।
औरंगजेब का जो साम्राज्य विस्तार है वह हमें कहाँ से कहाँ तक देखने को मिलता है? तो औरंगजेब का जो साम्राज्य विस्तार है साथियों, यह हमें उत्तर भारत से दक्षिण भारत के दरमियान हमें देखने को मिलता है। हालांकि साम्राज्य विस्तार के तहत कोई कमी नहीं हुई थी औरंगजेब के शासनकाल के अंदर, लेकिन अगर बात करें औरंगजेब के बाद में इनके उत्तराधिकारियों की, तो ये साम्राज्य अपने पतन की ओर उन्मुख हो गया था। तो बात कर लेते उत्तर में, तो औरंगजेब का जो साम्राज्य है उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में कावेरी नदी, कहाँ कौन सी नदी तक? कावेरी नदी तक इनका साम्राज्य विस्तृत रूप से फैला हुआ था। और अगर बात करें और उत्तर और पश्चिम के मध्य कंधार से लगाकर, कहाँ से साथियों? कंधार से लगाकर इनका साम्राज्य विस्तार बताया जाता है। बंगाल, चूंकि बांग्लादेश जो है इसे भी साम्राज्य के अंतर्गत हमें देखने को मिलता है मुगलिया सल्तनत के अंदर। चूंकि हम साम्राज्य विस्तार पढ़ रहे हैं औरंगजेब के बारे में, तो औरंगजेब जो है इन्होंने दक्षिण विजय के लिए, किसके लिए साथियों? दक्षिण विजय, दक्षिण विजय के लिए 25 वर्षों तक, कितने वर्षों तक? 25 वर्षों तक क्या रहा? प्रयासरत रहा था, प्रयासरत रहा। दक्षिण में, दक्षिण को जीतने के लिए 25 वर्षों तक प्रयासरत रहा था। और इतिहासकारों ने अपनी यहाँ पर अटकलें लगाना शुरू किया कि मुगल काल के प्रमुख पतनों के जो कारण हमें देखने को मिलते हैं वह औरंगजेब के 25 वर्षों तक दक्षिण में बिजी रहना, अर्थात औरंगजेब की कब्र या फिर इसका कब्रिस्तान भी दक्षिण में बताया जाता है और मुगलों का कब्रिस्तान भी दक्षिण क्षेत्र को ही बताया जाता है। चूंकि सीधी सी बात है कि उत्तर भारत का शासक अगर दक्षिण भारत की तरफ आगे बढ़ता है तो उत्तर भारत में उसकी राजनीतिक स्थिति जो है वो कमजोर पड़ जाती है। मैंने पहले बताया है कि उत्तर भारत अर्थात दिल्ली के अंदर शाही दरबार जो है ईरानी और तुर्रानी लोगों का षड्यंत्रों का केंद्र बनकर रह गया था, जिसके कारण मुगलिया सल्तनत या दरबार जो है यह पतन की ओर उन्मुख हो गया था। तो साथियों, हमने औरंगजेब के साम्राज्य विस्तार के बारे में भी हमने बात कर ली थी, लेकिन अब हम बात कर लेते हैं औरंगजेब के शासनकाल की प्रमुख रूप से साहित्यिक रचनाओं के बारे में हम बात कर लेते हैं कि औरंगजेब के शासनकाल में कौन-कौन से इतिहासकार रहे थे, इनके बारे में भी बातचीत कर लेते हैं। साहित्यिक रचनाएं, साहित्यिक ऐतिहासिक रचनाएं, साहित्यिक ऐतिहासिक रचनाओं के बारे में अगर बात करें साथियों औरंगजेब के शासनकाल की, तो पहली रचना जो देखने को मिलती है उसका नाम मुंतखाब उल लुबी, नंबर एक मुंतखाब उल रूबी। मुंतखाब उल लूबी जो है यह पहली रचना देखने को मिलती है औरंगजेब के शासनकाल की प्रमुख रूप से इंपॉर्टेंट रचना। और अगर बात करें साथियों इनके रचनाकार की, तो रचनाकार का जो नाम हमें देखने को मिलता है यह खुफी खां बताया जाता है। क्या बताया जाता है? खुफी खां। खुफी खां के द्वारा मुंतखाब उल रूबी की रचना की गई थी। नंबर दो, दूसरा जो ग्रंथ साहित्यिक रचना देखने को मिलती है औरंगजेब के शासनकाल की, वो बताई जाती है आलमगीर नामा। प्रमुख रूप से ऐतिहासिक ग्रंथ है आलमगीर नामा। आलमगीर नामा जो ग्रंथ है, इस ग्रंथ का जो रचनाकार हमें देखने को मिलता है साथियों, उसे काजेम सिराजी के नाम से भी जाना जाता है। काजेम शिराजी, काजेम सिराजी बहुत ही चावा नाम बताया जाता है मुगलिया सल्तनत का, स्पेशली औरंगजेब के शासनकाल का। तीसरा जो इंपॉर्टेंट ग्रंथ हमें देखने को मिलता है औरंगजेब के समकालीन, उसका नाम बताया जाता है खुलासत उल त्वारिक। खुलासत उल त्वारिक तीसरा इंपॉर्टेंट ग्रंथ जो देखने को मिलता है उसे खुलासत उल तवारीख के नाम से जाना जाता है और इसकी रचना करने वाला सुजन राव भंडारी बताया जाता है। सुजन राव भंडारी, सुजन राव भंडारी के द्वारा इस ग्रंथ की रचना की गई थी। और अंतिम रूप से इंपॉर्टेंट जो रचना देखने को मिलती है औरंगजेब के शासनकाल की, उसे फुतुहात ए आलमगिरी के नाम से जाना जाता है। फुतुहात ए आलमगिरी, फुतुहात ए आलमगिरी यह जो रचना है यह किसके द्वारा लिखी गई? ईसरदास नागर। किसके द्वारा? ईसरदास नागर। ईसरदास नागर के द्वारा ये रचना लिखी गई थी। आगे बढ़ते हैं, प्रमुख रूप से जो दरबारी इतिहासकार देखने को मिलता है औरंगजेब के शासनकाल का, उसका नाम एक बार पूछा गया था, दरबारी इतिहासकार। औरंगजेब के शासनकाल का प्रमुख रूप से जो दरबारी इतिहासकार बताया जाता है उसका नाम भी कई बार पूछा गया, या फिर इसे सरकारी इतिहासकार के नाम से भी जाना जाता है। इसे कारिम कासिम शिराजी के नाम से, सॉरी काजिम शिराजी, का, काजेम शिराजी के नाम से इन्हें जाना जाता है। काजेम शिराजी जो हैं ये औरंगजेब के शासनकाल का दरबारी या फिर सरकारी इतिहासकार के तौर पर इन्हें काबिज किया गया था। तो औरंगजेब के समकालीन जो प्रमुख रूप से साहित्य या ऐतिहासिक रचनाएं जी, जिसमें मुंतखब उल लूबी, आलमगीरनामा, खुलासत उल तवारीख, फुतवात ए आलमगिरी और प्रमुख रूप से सरकारी इतिहासकार के बारे में भी हमने डिटेल पढ़ ली है। आगे बढ़ते हैं साथियों, बात कर लेते हैं औरंगजेब के समकालीन जो प्रमुख रूप से विद्रोह हुए थे और विद्रोह के उपलक्ष्य में बाद में जो प्रमुख रूप से विजय हमें देखने को मिलती है, इनके बारे में बात कर लेते हैं। औरंग-, औरंगजेब के समकालीन या औरंगजेब के काल के अंदर प्रमुख रूप से विद्रोह और विजय। औरंगजेब कालीन प्रमुख विद्रोह एवं विजय। औरंगजेब के समकालीन प्रमुख रूप से जो विद्रोह और विजय जो देखने को मिलती है, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। चूंकि हमने पहले पढ़ लिया है कि औरंगजेब एक कट्टर सुन्नी मुसलमान था, जिसके कारण भारतवर्ष के अंदर अनेक अनेक क्षेत्रों में जातिगत मसलों के अंदर अनेक अनेक विद्रोह की भावना लोगों के अंदर भड़क उठी थी औरंगजेब के प्रति, क्योंकि कट्टर सुन्नी दारुम, दारुल उल इस्लाम अर्थात हिंदुस्तान को मुस्लिम देश बनाना चाहता था। इसकी धार्मिक और बहुत सारी ऐसे कट्टर नीतियों के कारण लोगों ने इनके विपक्ष, इनके विरुद्ध विद्रोह की भावना पैदा हो गई थी। तो औरंगजेब कालीन प्रमुख रूप से विद्रोह और विजय के उपलक्ष्य में सर्वप्रथम हमें देखने को मिलता है जाट विद्रोह। जाट विद्रोह जो है यह जो पहला विद्रोह, पहला संगठित विद्रोह बताया जाता है जाट विद्रोह, पहला संगठित विद्रोह। पहला संगठित विद्रोह कौन सा देखने को मिलता है औरंगजेब के उपलक्ष्य, औरंगजेब के समकालीन, तो उसे जाट विद्रोह के नाम से जाना जाता है। अब जाट विद्रोह जो बताया जाता है इसका नेतृत्व करने वाला था गोकुल जाट। क्या नाम? गोकुल जाट ने तिलवाड़ा के युद्ध भी बताया जाता है आपके, और गोकुल जाट ने इस युद्ध का या फिर इस विद्रोह का नेतृत्व किया था। अब गोकुल जाट जो बताया जाता है इसके उत्तराधिकार के तौर पर जो ये रियासत बताई जाती है जाटों की, इसे भरतपुर के नाम से जाना जाता है और भरतपुर स्थित जो दुर्ग है उसे लोहागढ़ के नाम से भी जाना जाता है। इसे मिट्टी का दुर्ग भी कहा जाता है, जो अभेद दुर्गों की श्रेणी में आता है। और भरतपुर जो है अर्थात जाटों का जो प्रमुख रियासत बताया जाता है, इसे डीग परगना के नाम से जाना जाता है। डीग परगना अर्थात जल महलों की नगरी को डीग परगना के नाम से जाना जाता है। तो नेतृत्व किया था गोकुल जाट ने। किसने किया था? गोकुल जाट ने इस विद्रोह का नेतृत्व किया था। और गोकुल जाट के इस विद्रोह के बाद में, गोकुल जाट के बाद में इस विद्रोह को आगे बढ़ाया था राजा राम जाट ने। राजा राम जाट ने किया क्या? सोलह ईस्वी के अंदर सिकंदरा बताया जाता है, उत्तर प्रदेश स्थित आगरा से उन पचास पचास किलोमीटर दूर बताया जाता है उत्तर की तरफ सिकंदरा स्थित अकबर, सिकंदरा स्थित अकबर की कब्र से हड्डियां, अकबर की कब्र से हड्डियां निकालकर जला दी गई। अकबर की कब्र से हड्डियां निकालकर, अकबर का जो कंकाल जिसे दफनाया गया था उसे बाहर निकालकर राजा राम जाट ने सोलह सौ उन्नबे ईस्वी के अंदर इन्हें जला दिया गया था, इनका अंतिम संस्कार कर दिया गया था, जिसके कारण मुगल इनके ऊपर बहुत ज़्यादा क्रुद्ध हो गए थे। लेकिन गोकुल जाट, राजा राम, हीरामन, चूड़ामन आदि जो जाट विद्रोह हुआ था इन प्रमुख देशभक्त सॉरी विद्रोहियों के द्वारा, इन्हें रोकने में मुगल शासक औरंगजेब कटिबद्ध नहीं रहा था, इनको रोकने में असफल साबित हुआ था औरंगजेब। तो पहला विद्रोह हमने जाट विद्रोह पढ़ लिया है। नंबर दो, दूसरा जो विद्रोह हमें देखने को मिलता है इसे सतनामियों का विद्रोह कहा जाता है। क्या कहा जाता है साथियों? सतनामियों का विद्रोह। दूसरा जो विद्रोह देखने को मिलता है सतनामियों का विद्रोह। सतनामी जो जाति बताई जाती है सर मुंडा कर रहती हैं, इसके कारण इन्हें मुंडिया भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है साथियों? मुंडिया के नाम से भी जाना जाता है। अब सतनामियों का जो विद्रोह देखने को मिलता है ये किस मुद्दे के कारण ये विद्रोह हुआ था? तो मुद्दा बताया जाता है धार्मिक मुद्दा। क्या बताया जाता है? धर्म के मामले में। चूंकि हमने पहले पढ़ लिया कि औरंगजेब कट्टर सुन्नी मुसलमान था, दूसरों के धर्म को आहत करना या फिर मुस्लिम का धर्म प्रचार या प्रसार करने के लिए दूसरों के धर्म के लोगों को धर्म परायण करने पर मजबूर कर देता है। एग्जाम्पल के तौर पर मैंने सिखों के दसवें गुरु के बारे में बता दिया था आपको, आगे भी और पढ़ेंगे। तो सतनामियों का विद्रोह होने का एक रीजन बताया जाता है धार्मिक मुद्दा, और धार्मिक नीति किसकी? औरंगजेब की बताई जाती है, जिसके कारण विद्रोह कर दिया था सतनामियों ने। और यह जो विद्रोह है यह आपके नारनौल मेवात क्षेत्र के अंदर हुआ था।
नारनौल जो क्षेत्र बताया जाता है मेवात, मेवात क्षेत्र, नारनौल मेवात क्षेत्र, नारनौल मेवात क्षेत्र के अंदर यह विद्रोह बताया जाता है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा प्रमुख रूप से औरंगजेब के विरुद्ध जो विद्रोह हमें देखने को मिलता है वो विद्रोह देखने को मिलता है सिखों का विद्रोह। सिखों का विद्रोह चूंकि बताते हैं इतिहासकार शाहजहां के द्वारा पाला गया एक पालतू बाज बताया जाता है जो उड़कर सिखों के पास चला जाता है, सिखों के गुरुओं के पास चला जाता है, जिसको लेने में छीना झपटी के अंदर मुगलों और सिखों के बीच में आपस में वैमनस्य शुरू हो जाता है, जो औरंगजेब के बाद तक हमें देखने को मिलता है। तो सिखों का जो विद्रोह देखने को मिलता है, इसमें मुद्दा जो बताया जाता है धर्म परायण, धर्म परायण, धर्म परायण या फिर धार्मिक मुद्दा ही बताया जाता है, धार्मिक मुद्दा बताया जाता है। और एग्जाम्पल के तौर पर अगर देखा जाए साथियों तो तेग बहादुर का उदाहरण हम प्रस्तुत कर सकते हैं। गुरु तेग बहादुर, तेग बहादुर की हत्या, तेग बहादुर की हत्या का जिक्र सामने आता है। तेग बहादुर को मार दिया गया 1675 ईस्वी में, उनके पुत्रों को भी काट के रख दिया गया था औरंगजेब के आदेश के अनुसार। इसके कारण सिखों ने भी औरंगजेब का क्या किया था, विद्रोह कर दिया था। विद्रोह की भावना भड़क गई थी सिखों के अंदर। आगे बात करते हैं राजपूत विद्रोह, राजपूत विद्रोह। अब राजपूत जाति जो सदा से मुगलों के प्रति वफादार रही थी, लेकिन औरंगजेब के शासनकाल में आते आते कट्टर नीतियों के कारण, किसके कारण? कट्टर नीतियों के कारण, कट्टर नीतियों के कारण यह विद्रोह हुआ था। किसके कारण? कट्टर नीतियों के कारण यह विद्रोह हुआ था। और राजपूताने की बात करें था साथियों तो सबसे पहले नाम आता है मारवाड़ और दूसरा नाम आता है मेवाड़। दोनों के बारे में संक्षिप्त जानकारी बता देता हूं। मारवाड़ का शासक बताया जाता है अजीत सिंह। अब अजीत सिंह को यह प्रलोभन दिया गया कि अगर वो इस्लाम धर्म को धारण कर लेगा तो 25 लाख रुपए का तिलक जो है अजीत सिंह को दिया जाएगा, मुगलों में इसे उच्च पद पर काबिज किया जाएगा। लेकिन अजीत सिंह ने इस बात को खारिज कर दिया, इस्लाम धर्म को धारण नहीं किया। दूसरा मेवाड़ की तरफ से बताया जाता है राजसिंह। राजसिंह ने सिखों सॉरी मुगलों का मुगलों के प्रति विद्रोह की भावना भड़की थी राजसिंह के, और राजसिंह ने जो विद्रोह किया था, चूंकि एक कर बताया जाता है जो अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था, जिसे जजिया कर, क्या कहा जाता है? जजिया कर। जजिया कर की बहाली, जजिया कर जो बताया जाता है इसकी बहाली कर, कर दी गई थी औरंगजेब के द्वारा सोलह सौ उनासी ईस्वी के अंदर, जिसके कारण मेवाड़ ने भी मुगलों के प्रति विद्रोह की भावना प्रदर्शित की। आगे बढ़ते हैं, अंतिम रूप से प्रमुख रूप से जो मुगलों के खिलाफ जो विद्रोह देखने को मिलता है वो मिलता है आपके मराठाओं का विद्रोह। कौन सा देखने को मिलता है? तो बात कर लेते हैं प्रमुख रूप से विद्रोह मराठाओं का विद्रोह जो शिवाजी के नेतृत्व के अंदर हुआ था। हालांकि बिचौलिए के रूप में 22 जून सोलह सौ पैंसठ ईस्वी को पुरंदर की संधि हो गई थी, तो इसके बारे में भी हम ऐतिहासिक जानकारी ले लेते हैं। बात कर लेते हैं मुगलों और मराठों के मध्य जो विद्रोह की भावना भड़की थी उसके बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं और इसके तहत हमें बहुत ही प्रसिद्ध ऐतिहासिक जानकारी से रूबरू होने का मौका मिलेगा। तो बात कर लेते हैं आगे बढ़ते हुए मराठा संघर्ष। नंबर पाँच, मुगल वर्सेज मराठा। मुगल और मराठाओं के मध्य जो संघर्ष हमें देखने को मिलता है साथियों, उसमें जो नाम सामने आता है वो the great warrior Shivaji, Shivaji versus Aurangzeb. Shivaji versus Aurangzeb के मध्य यह विद्रोह की भावना भड़की थी। साथियों, अगर दक्षिण को जीतना है तो मराठाओं को जीतना बहुत ही आवश्यक बताया जाता है। साथ ही अगर बीजापुर और गोलकुंडा को जीतना, जीतने के लिए जो महत्वाकांक्षा बताई जाती है औरंगजेब की, उसमें भी मराठाओं को जीतना बहुत ही जरूरी देखने को मिलता है। लेकिन औरंगजेब की तरफ से शिवाजी को संधि वार्ता के लिए मजबूर करना या फिर हराने के लिए सर्वप्रथम जिसे भेजा जाता है उसे शाइस्ता खान के नाम से जाना जाता है। और शाइस्ता खान के द्वारा जब ये इनको जब हरा दिया जाता है, लेकिन वापस पुनः इन्होंने अपने किले वापस जीत लिए। लेकिन औरंगजेब और शिवाजी के मध्य अंततः जो संधि हमें देखने को मिलती है, जो संधि हमें देखने को मिलती है, इस संधि के बारे में कई बार सवाल पूछे जाते हैं। औरंगजेब और शिवाजी के मध्य जो संधि हुई है यह 22 जून सोलह सौ पैंसठ ईस्वी को इस संधि को पुरंदर की संधि के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? पुरंदर की संधि। पुरंदर की संधि के नाम से इसे जाना जाता है। अब पुरंदर की संधि के जो ये संधि हुई है इसमें बिचौलिया, बिचौलिए का जो रोल अदा किया है वह आमेर का जयसिंह, आमेर का जय सिंह, आमेर के जय सिंह के द्वारा शिवाजी को समझा बुझाकर ये पुरंदर की संधि की गई थी। अब जो पुरंदर की संधि की गई है, इस संधि की अगर बात करें साथियों शर्तों की, तो शर्तों के तहत शिवाजी ने, किसने साथियों, शिवाजी ने 35 किलो अपने जीते हुए किलों, 35 किलों में से 23 किले, 35 किलों में से 23 किले मुगलों को दिए। किसको दिए? मुगलों को दिए। साथ ही पुत्र संभाजी, संभाजी को मुगल दरबार, साथ ही संभाजी को मुगल दरबार में मनसब, कितना मनसब दिया गया? तो 5000। ये सवाल भी कई बार पूछा गया, जरूर ध्यान रखना साथियों। 5000 मनसबदार के साथ ही मुगल दरबार में भेजा था। मुगल दरबार में भेजा गया था संभाजी को, किसके तहत? शिवाजी की पुरंदर संधि के तहत, कि शिवाजी अपनी संधि से विमुख ना हो जाए, इस शर्त को मद्देनजर रखते हुए शिवाजी ने किसे, अपने पुत्र संभाजी को कहाँ भेजा था? मुगल बादशाह औरंगजेब के दरबार के अंदर इसे भेज दिया गया था। अगर बात करें साथियों संभाजी की, तो संभाजी की बात करें साथियों, संभाजी का जो समय हमें देखने को मिलता है 1680 से लगाकर उनासी ईस्वी में इनकी हत्या करवा दी जाती है। उसके बाद में राजा राम शासक बनता है मराठों की तरफ से। तो साथियों हमने शिवाजी और औरंगजेब के मध्य भी मुगल मराठा संघर्ष या फिर विद्रोह जो है इसके बारे में डिटेल पढ़ ली। जब हम मराठा इतिहास पढ़ेंगे इसके अंदर इसको बड़े पैमाने पर फुल डिटेल के साथ में इसकी संपूर्ण ऐतिहासिक जानकारी के बारे में भी बात करेंगे। आगे बढ़ते हैं साथियों, मुगल मराठा संघर्ष के बाद में औरंगजेब जो हैं, इसके अलावा और कहां-कहां पर औरंगजेब के खिलाफ विद्रोह की भावना भड़की थी, तो मैं बताना चाहता हूं कि औरंगजेब के संपूर्ण भारत के अंदर विद्रोही थे। साथ ही औरंगजेब की कट्टरपूर्ण जो इस्लामीकरण की नीतियां हैं उसके विद्रोह विरोध में ये नीतियां बनाई गई थी विद्रोह की। साथ ही दक्षिण भारत के अंदर बीजापुर जहां से सोलह सौ छियासी ईस्वी में विद्रोह हुआ था, साथ ही गोलकुंडा जो बताया जाता है सोलह सौ सत्तासी ईस्वी के अंदर आदिल शाह के द्वारा, आदिल शाह और प्रमुख जो निजाम बताए जाते हैं इनके द्वारा इनकी विद्रोह की भावना भड़की थी। तो साथियों हमने संपूर्ण ऐतिहासिक जानकारी के बारे में ब्यौरा ले लिया है औरंगजेब के बारे में। औरंगजेब की जो उपाधि है, राज्य अभिषेक है, साहित्यिक रचनाएं, प्रमुख चारित्रिक विशेषताओं के बारे में भी हमने बात कर ली। अब हम बात कर लेते हैं औरंगजेब के द्वारा जो प्रमुख कार्य किए गए थे इसके अंदर लाल किला, कौन सा किला? लाल किला। कहाँ बताया जाता है? आपके दिल्ली बताया जाता है। दिल्ली के लाल किले के अंदर जो मोती मस्जिद है, मोती मस्जिद जो बताई जाती है, मस्जिद का निर्माण, मोती मस्जिद का जो निर्माण किसके द्वारा करवाया गया है? औरंगजेब के द्वारा करवाया गया। साथ ही औरंगाबाद में अपनी पत्नी राबिया दुर्रानी का मकबरा जो ताजमहल की फोहड़ नकल या फिर द्वितीय ताजमहल कहा जाता है, इसका निर्माण भी किसके द्वारा? औरंगजेब के द्वारा करवाया गया था। साथ ही अब हम बात कर लेते हैं औरंगजेब की मृत्यु के बारे में। तो औरंगजेब जो हैं इनकी मृत्यु 4 मार्च 1707 ईस्वी को हो गई। चार सॉरी चार मार्च सत्रह सौ सात ईस्वी, चार मार्च 1707 ईस्वी को औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी। तो बात करें अगर औरंगजेब के मकबरे की, तो औरंगजेब ने अपनी मृत्यु से पहले ही ये बता दिया कि मेरा जो मकबरा बनाना है बिल्कुल साधारण तरीके से बनाना, ज़्यादा इसमें पैसा खर्च नहीं करना है। तो औरंगजेब का जो मकबरा देखने को मिलता है साथियों, ये कहाँ स्थित है? तो जगह का नाम आता है आपके दौलताबाद, महाराष्ट्र में पड़ता है। दौलताबाद के अंदर ऑलरेडी एक कब्र बताई जाती है, जेमुल हक, जेम उल हक की कब्र के पास, जेमुल हक की कब्र के पास दफनाया गया। औरंगजेब को जेमुल हक की कब्र के पास में ही औरंगजेब को दफना दिया गया है। तो साथियों, हमने मुगलिया सल्तनत के तहत ज़हीरुद्दीन बाबर है, हुमायूं है, अकबर है, जहांगीर है, शाहजहां और औरंगजेब की संपूर्ण ऐतिहासिक जानकारी पढ़ी। हम अग्रिम आगे जो वीडियो है इसमें मुगलों का जो पतन है, पतन के कारण या फिर औरंगजेब के प्रमुख जो उत्तराधिकारी हैं उन्हें और किस नाम से जाना जाता है, घृणित कायर किसे कहा जाता है, लंपट मूर्ख किसे कहा जाता है, रंगीला बादशाह किसे कहा जाता है, इनकी ऐतिहासिक जानकारी भी जरूर लेंगे। धन्यवाद।